जेस्पूर देखें हमारा जेस्पूर कितना सुन्दर जेस्पूर मानी बिधायक जी के साथ जेस्पूर के इस दुरमें दुरस छेत्र में वह या कुछ आप इस मौके पर बोलना चाहेंगे इस अबी हम यह मतलोंगा गाउं जा रहे हैं मतलोंगा गाउ जहां पहारी कोरवा जनजाति के लोग है नगे शेस समाज के लोग है पंड़ा समाज के लोग है उनके निमंतन पर में आज कुछ रश्म छोग अदाइगे करते हैं क्या 오른 तो हैम आग में चलते हैं लोग तो वो कोई रश्रम है तो इनका पोजाबाट में अज मैं मंदिर का लोकारपन के करने के लिए जा रहा हूं तो इस वीच में ये सुन्दर जो है हमारा अलोरी ग्राम से पहले यहां पर पट्या गाह हम पार हुए हैं यह देखिए कि ता सुन्दर हमों का चेतना बहुत सुन्दर है बहुत सुन्दर है यह देखिए सब ग्रामरी जन्यां पर बैठे मिलेंगे आपको कोबडी बथान जिसको हम बोलते हैं जगतना पर कोबडी बथान वाह कितना अच्छा लग रहा है गजब का यहां किसी को जस्पूर आना हो तो जस्पूर आईये और मैंने यूटूब में हील इस्टेशन जस्पूर लिखा उसको भी सार्श करेंगे बहुत सुप खुबसूरत चीजों को मिलेगा हमारी संस्कृति को भी देखने को मिलेगा चले आगे वीडियो में आपको और भी खुबसूरत चीजों से दिखाते हैं यही खासियत है अनेकता में एकता भारत की वीशिशता और वैसे आपका एक्षी जो और है बढ़ावा दे रहे हैं आप और यहां जो पेड़ पहुदा है उसको भी आप प्यास करने का काम कर रहा हूं यह बहुत ही संरक्षित मैं हर वर्क हर चित के लोगों को मैं संरक्षित कर रहा हूं चाहे बाड़ी को रवा जन जातिक हो लोग हो चाहे नगिस समाज के लोग हो चाहे बीरोर समाज के लोग हो आज उनकी विकास के लिए मैं सोचता हूं तो आज उसी कड़ी में मैं हर बने डेली उनके बीच में मैं जाता हूं ताकि जब तक हम उनको मजबुत नहीं करेंगे अर्थिक दिष्टी से हो च मैं हमिसा लगा रहता हुं ताकि बिना शिक्षा कहा बिना आर्थिक मज्विदी का कुई समाज विकास नहीं कर सकता यह मैं जानता हूं हम सब जानते हैं पसंद रह तो लाइक करें करें सेर करें शूरद च ठानिवाग पनार